देखिए बच्चों, जो आपकी वाई की लिमिट ज़ीरो से फोर थी वो इस फंक्शन के अंदर पुट करके आपके पास एक्स की लिमिट ज़ीरो से टू में चेंज हो गया। जब हमने वाई की वैल्यू पुट की उसके रिस्पेक्ट से एक्स आ गया ज़ीरो से टू। अब नेक्स्ट हमने लिमिट बतानी है कि जब हम वाई को अंदर करते हैं तो वाई की क्या लिमिट आती है। अब देखिए यहाँ से जो इक्वेशन बनी थी उसके equal x equals to y by two था। अगर मैं y में y की वैल्यू यहाँ से निकालना चाहती हूँ, मैं टू को दूसरी साइड पे लेके चले जाऊँ तो y इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, टू एक्स आ जाएगा। तो आप कहोगे y की अपर लिमिट आपके पास आ गई है टू एक्स। अब देखिए आपने यहाँ पे y equals to two x बात कर रहे हो, देखो जब आप टू एक्स बात कर रहे हो उसकी पहली कंडीशन ये यूज़ कर ली। अगर देखें मैं यहाँ से इसकी y की जगह पे ज़ीरो पुट कर दूँ, x की जगह पे सॉरी बच्चों ज़ीरो पुट कर दूँ, तो यहाँ पे आपकी जो y की पूरी की पूरी वैल्यू है वो ज़ीरो हो जाएगी। ये हमें अपर लिमिट यहाँ से डायरेक्ट निकल रही थी इसलिए हमने अपर लिमिट यहाँ से डायरेक्ट बता दी इस फंक्शन को दे के, लेकिन लोअर लिमिट चाहिए थी। उसकी लोअर लिमिट के लिए अगर मैं x की लोअर लिमिट ज़ीरो इसके अंदर पुट करूँ तो वो y equals to two into zero आ जाएगा और टू इंटू ज़ीरो ज़ीरो होता है, तो यहाँ से y की लोअर लिमिट आ जाएगी ज़ीरो। अपर लिमिट आप पुट करोगे, लोअर लिमिट पुट करोगे, अब इसकी इंटीग्रेशन करोगे। अब जब इंटीग्रेशन करोगे सारे का सारा फंक्शन x के रिस्पेक्ट से y के रिस्पेक्ट से कांस्टेंट है, कांस्टेंट एज इट इज़ आ जाएगा, वन की इंटीग्रेशन y आ जाएगी। Y के अपर लिमिट पुट करोगे माइनस लोअर लिमिट पुट करोगे तो यहाँ टू एक्स माइनस ज़ीरो आ जाएगा और टू एक्स से मल्टीप्लाई होकर ये चीज़ बन जाएगी। अब देखिए अब अपने इसकी एक्स के रिस्पेक्ट से इंटीग्रेशन करनी है, ये बस आसान चीज़ है। देखिए फंक्शन है, फंक्शन के साथ में उसकी पावर का डेरिवेटिव है। अगर फंक्शन और उसके साथ उसका डेरिवेटिव आ रहा है और उसकी आपने इंटीग्रेशन लेनी हो, मैंने पहले भी बताया इंटीग्रेशन डेरिवेटिव को आपस में कैंसिल कर देती है। तो जब इंटीग्रेशन डेरिवेटिव के साथ कैंसिल हो जाएगी, पीछे बचेगा ई की पावर एक्स के और साथ में लिमिट्स बच जाएंगी ज़ीरो से टू। तो आप लिमिट्स उसके बाद पुट कर दोगे, अपर लिमिट पुट कर दोगे, लोअर लिमिट पुट कर दोगे, तो ये आपका आंसर आ जाएगा। अब देखिए ऐसे डायरेक्ट इंटीग्रेशन करना मुश्किल था, जब इंटीग्रेशन आपने करनी थी फंक्शन के साथ उसका डेरिवेटिव आ गया तो डेरिवेटिव के साथ कैंसिल करके आप इजीली उसकी इंटीग्रेशन कर सकते हो। अब बच्चों ये टोटल नाइन क्वेश्चंस जो हैं आपको मैंने सेंड किए हैं, इसे देखे समझे, अगर किसी स्टेप में प्रॉब्लम होती है तो मुझसे पूछ लें।